सब्स्क्राइब कीजिए मार्गी यूट्यूब चानल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आप मिल सके हमारे लेटेस्ट विडियोस सबसे पहले अगर आप बिल में कोई चेंज करना चाते हैं या सेल बिल करते टाइम आप से कोई एंट्री रॉंग हो गई है तो आप उसे delete करना चाहते हैं या आप कोई new item bill में add करना चाहते हैं तो ये सब आप transaction menu के modify bill option की help से कर सकते हैं तो आईए अब software में इसका process देखते हैं जिसके लिए हम transaction menu से sales से modify bill पर click करेंगे या आप keyboard से directly alt plus m की भी press कर सकते हैं modify bill option के लिए then modify की ये window open होगी जिसमे number field में आप sale bill number feed करेंगे जिस bill को आप modify करना चाहते हैं और in case अगर आपको bill number नहीं पता तो इस field को skip कर देंगे और enter press करेंगे तो आपका cursor इस drop down में switch करेगा जहां आप select करेंगे कि जो bill आप modify करना चाहते हैं वो आज create किया है या कल create किया था लास्ट working date में create किया गया था इस week में create किया गया है means Sunday से आज की बीच में या last seven days में create हुआ था या last week में create किया गया था या फिर आप इसे default custom में रहने देंगे तो अभी के लिए हम इस field को custom set करके जैसे ही enter करेंगे तो cursor date में switch करेगा जहां आप custom date set कर सकते हैं कि आपको कब से कब तक की date के sale bill modify करना है then है filter यहां से आप filtration set कर सकते हैं कि आपको all ledgers की bill modify करने हैं या कोई particular ledger का bill modify करना चाहते हैं या जो bill credit note से adjust हो चुकी हैं वो modify करना है तो अभी हम all ledgers लेते हैं and enter करते हैं then है bill type यहां से आप set करेंगे कि आपको all bills को modify करना है means retail and wholesale both या retail और wholesale bills में किसी bill को modify करना चाहते हैं so अभी हम इस field को all set करते हैं then enter करते हैं again enter करेंगे तो यहां आप देख सकते हैं जो filter आपने लगाए थे उसके according bills यहां show हो रहे हैं तो अब जिस भी bill को आप modify करना चाहते हैं उस पर enter की press करेंगे then यह sale alteration window open होगी जहां से modify tab पर click करेंगे bill को modify करने के लिए अब आप जो भी changes इस bill में करना चाहते हैं वो कर सकते हैं अगर bill में से कोई item को delete करना चाहते हैं तो simply इस item पर delete की press करके delete कर सकते हैं तो selected item bill से delete हो जाएगी इस तरह से आप अपने requirement की according sale bill में changes कर सकते हैं now modification करने के बाद अब end की press करते हुए bill को save कर लेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं old bill amount and new bill amount यहाँ reflect हो रहा है अब changes को save करने के लिए save changes window से yes बटन पर click करते हैं अब यह small window open होगी अगर आपको print out लेना होगा इस modify sale bill का तो P की press करेंगे और print preview देखना चाहते होंगे तो F की press करेंगे अब escape की से इस window पर आजाएंगे अब again same bill पर enter करेंगे तो आप देख सकते हैं जिस item की quantity हमने minus की थी and जिस item को bill में add किया था वो सब यहाँ show हो रहे हैं and जो item हमने delete की थी वो item इस bill में show नहीं हो रहे हैं So friends video में दिखाए गए process को follow करके आप Mark ERP software में sale bill को modify कर सकते हैं Thanks for watching